फॉर्म में भी कोई गलती हो गई है और आप उसको करेक्शन करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं कि फाइनल लॉक लगने के बाद भी आप अपने फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं, लेकिन किस तरह से, तो आइए जानते हैं दोस्तों। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आप लोगों के फॉर्म में कोई ऐसी गलती हुई है और आप लोगों ने फाइनल लॉक नहीं किया है तो आप लोग आराम से अपने फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं बिना ही किसी प्रॉब्लम के। एंड अगर आपके फॉर्म में बी आर सॉरी की प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग नया फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। और दोस्तों दूसरी तरफ आ जाते हैं कि जिन लोगों के फॉर्म में कोई गलती हो रखी है और उन लोगों ने अपने फॉर्म को फाइनल लॉक कर दिया है, ठीक है। तो ऐसे में दोस्तों उन लोगों के फॉर्म को दोबारा अनलॉक करने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, लेकिन ऐसे जो है करेक्शन नहीं होता है। तो करेक्शन होता कैसे है दोस्तों, करेक्शन के लिए एक डेट आती है गवर्नमेंट की तरफ से और उस डेट पर आप अपने फॉर्म को लॉगिन करके करेक्शन कर पाएंगे, ठीक है। तो करेक्शन डेट कब आएगी, इससे पहले मैंने वीडियो बना रखा था दोस्तों। करेक्शन डेट पहले तो 2 दिसंबर से 20 दिसंबर के बीच आने को थी, लेकिन scholarship की डेट एक्सटेंड हो गई तो उसी के साथ ये करेक्शन डेट भी एक्सटेंड हो गई। तो यानी कि दोस्तों करेक्शन डेट अब नई करेक्शन डेट आ चुकी है। तो दोस्तों वो क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों ये scholarship का नोटिस है जो कि scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट से निकाला गया है, ठीक है। और ये नोटिस कितनी तारीख का है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए 2 दिसंबर 2022 का ये नोटिस है। तो दोस्तों इसमें मैं आपको सीधे मेन मुद्दे की बात बताऊं तो यहाँ पर 14 नंबर पर आप लोग देख लीजिए, एक नोटिस लिखा है, संदेश पद संदेश आस्पद डाटा को कारणों सहित छात्र संस्थाओं के लॉगिन पर प्रदर्शित किया जाना एवं ऑनलाइन आवेदन में की गई त्रुटियों को छात्र द्वारा ठीक किया जाना तथा संस्था को अभिलेखों सहित उत्तर देना। दोस्तों मतलब कि यही है इसका सीधे सीधे करेक्शन डेट, ठीक है। और यहाँ पे जो डेट आ रही है करेक्शन की वो दोस्तों ये आ रही है 6 जनवरी से लेकर 13 जनवरी तक, ठीक है। तो अभी के हिसाब से अगर मानी जाए तो अब scholarship की डेट इस बार तो बढ़ना थोड़ी मुश्किल है। तो आप लोगों को मैंने बता ही दिया कि जिन लोगों का रिजल्ट नहीं आया वो अपने फॉर्म को भर दें और उसमें भरने के साथ साथ रिजल्ट की जगह पे आप लोग ये डाल सकते हैं। ये 3 नंबर का नोटिस आप लोग पढ़ लीजिएगा, रिजल्ट नॉट येट डिक्लेयर्ड, ऐसे करके आप फिल कर दीजिए। और उसके बाद जब आपका करेक्शन डेट आता है 6 नवंबर को, उस तारीख को आप अपने फॉर्म को लॉगिन करके अपने करेक्शन कर लीजिए नंबर का, ठीक है। तो दोस्तों करेक्शन करना कैसे है उससे रिलेटेड मैंने वीडियो बना रखी है, आप लोग मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। एंड साथ ही साथ आपको बता दें करेक्शन डेट जैसे ही आती है मैं उससे रिलेटेड वीडियो बना दूंगा, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और मेरी वीडियो आप तक खुद ब खुद पहुंच जाएगी, ठीक है। करेक्शन करना कैसे है वो, वो भी पूरा प्रोसेस मैं आपको बता दूंगा नई वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय और मिलते हैं एक न्यू वीडियो में। जब तक के लिए टेक केयर।